गिरिराज जी को पार्टी ने चुनाव परचार में लगाया है गिरिराज जी बहुत कुछ गंभीर बातें कहते हैं और गिरिराज जी वही है जिन्होंने जो यहां कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं उनको वहां से बुरी तरह हरा के भेजा था तो पार्टी ने उनको भी भेजा तो है यहां पार्टी की बहुत सारे स्टार परचारक हैं मेरा और डिबलप्मेंट बेस परचार है हम लोगों ने इस चेत्र में पहली बार मेट्रो लाए पहली बार नदी पे सिगनेटर ब्रिज बनाए इतना बढ़िया, पहली बार सास्त्री पार्क का जाम हटाए, पहली बार रिल्वे स्टेशन बनाए, पहली बार सिंटरल स्कूल लाए, पहली बार एलिवेटेड रोड लाए, तो अभी हमें इसको आगे बढ़ाना है, नरेंदर मोदी जी ने अभी एक बहुत बड़ी बात कही है, हमें इस देश के प्रतेएक घर को 300 इनिट बिजली फ्री देनी है, हमें इस देश के प्रतेएक नौजवान को 20 लाख रुपे देना है, वो अपना रुजगार करे और अर्निंग करने के बाद पैसे वापस कर दे, हम उसको इंट्रेस्ट ना के बराबर रख रह है, हमें इस देश में अब 70 साल के बजुर्ग को इलाज के पैसे के लिए किसी और पे आस्रित नहीं रखना है, पांच लाख का इलाज खुद देना है, और अभी तक 4 करोड 18 लाख को घर दिया, आगे 5 साल में 3 करोड और घरों को बेघर को घर देना है, 3 करोड बेहनों को जिनके पैसे पास में 500 हजार होंगे, उनको लखपती बनाना है, ये हमारा अगला प्लान है, कॉंग्रेस ने ठाना है कि उसको राम मंदिर में ताला लगाना है, 370 वापस लगाना है, कॉंग्रेस ने कहा है कि हम हिंदुओं की समपत्ती को मुसलिम समाज म बाटेंगे तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए देश की जनता वोट करेगी और मैं हिंदो मुसल्मान सबसे लिक्वेश करूंगा कि कॉंग्रेस की नफरत फैलाओ दंगा कराओ नीती से दूर रहे और इनको देश को बाटने के कोशिश के लिए सबक से किरिराज जी को पार्टी ने चुनावव परचार में लगाया है। गिरिराज जी बहुत कुछ गंवीर बातें क कहते हैं और गिर्राद जी वही है जुन्होंने जो यहां कॉंग्रेस के प्रत्यासी ह्यंग उनको वहां से बुरी टरा हरा के भेजा था तो पार्टी ने उनको भेजा है यहां पार्टी के बहुत सारे स्टार प्रचारक हैं मेरा development base प्रचार है हम लोगों ने इस चेतर में पहली बार metro लाए पहली बार नदी पे signature ब्रिज बनाए इतना पड़िया पहली बार सास्त्री पार्क का जाम हटाए पहली बार railway station बनाए पहली बार central school लाए पहली बार elevated road लाए तो अभी हमें इसको आगे बढ़ाना है नरेंद्र मोदी जी ने अभी एक बहुत बड़ी बात कही है हमें इस देश के प्रतेख घर को 300 इनिट बिजली फ्री देनी है हमें इस देश के प्रतेख नौजवान को 20 लाक रुपे देना है वो अपना रुजगार करे और अर्णिंग करने के बाद पैसे वापस कर दे हम उसको इंट्रेस्ट ना के बड़ाबर रख रहे हैं हमें इस देश में अब 70 साल के बजुरुक को इलाज के पैसे के लिए किसी और पे आश्रित नहीं रखना है पांच लाग का इलाज खुद देना है और अभी तक 4 करोड 18 लाग को घर दिया आगे 5 साल में 3 करोड और घरों को बेघर को घर देना है 3 करोड बेहनों को जिनके पैसे पास में 500 हजार होंगे उनको लखपती बनाना है यह हमारा अगला प्लान है कॉंग्रेस ने ठाना है कि उसको राम मंदिर में ताला लगाना है 370 वापस लगाना है कॉंग्रेस ने कहा है कि हम हिंदूों की संपत्ती को मुस्लिम समाज में बाटेंगे तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए देश की जनता वोट करेगी और मैं हिंदूं मुसल्मान सबसे लिक्वेश करूँगा कि कॉंग्रेस की नफरत फैलाओ दंगा कराओ नीती से दूर रहे और इनको देश को बाटने के कोशिस के लिए सबग सेके झाल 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 झाल